जय जिनेन्द्र बंधुओं, पारस टीवी की इस विशेष प्रस्तुति JAIN VASTU RHESYA की नई श्रृंखला vastu अदालत में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। बंधुओं, ये कार्यक्रम बहुत हटके है क्योंकि इस कार्यक्रम के माध्यम से आपको vastu के बारे में हम जानकारी देंगे, साथ ही साथ आपकी जो दिल से, आपके दिमाग से vastu से संबंधित चीज़ों से भरोसा उठ गया है, आपके अंदर बहुत सारी भ्रांतियां उत्पन्न हो गई हैं कि vastu कुछ भी नहीं है, उसके बारे में उन प्रश्नों के उत्तर आप इस कार्यक्रम के माध्यम से जानेंगे, क्योंकि ये कार्यक्रम लेकर आए हैं हमारे समक्ष विश्वविख्यात vastu expert Dr. Rajendra Jain ji, जिनका ये मानना है कि vastu की जानकारी यदि आपके अंदर बहुत गहराई से आपको दी जाए तो आपके जीवन में खुशियां आ सकती हैं। तो चलिए देर न करते हुए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और डॉक्टर साहब का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। जय जिनेन्द्र डॉक्टर साहब, सादर अभिनंदन है आपका कार्यक्रम में। तो डॉक्टर साहब, बहुत सारे दर्शक इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, पसंद कर रहे हैं, उनके मन में बहुत सारी उत्सुकताएं जगी हैं कि जब कोई सामने आया है उनके प्रश्नों के उत्तर देने के लिए, तो बहुत सारे प्रश्न हमारे पास आए हैं। उन्हीं में से एक दर्शक ने हमसे ये प्रश्न पूछा है कि जब उनके घर में बच्चे बीमार पड़ते हैं, उनकी पत्नियों को तबीयत खराब होती है, माता-पिता बीमार पड़ते हैं, तो उन्हें ये कहा जाता है आप जो आप वास्तुविद के पास जाइए, वो आपके घर के जो डायरेक्शन है उनमें सुधार करेंगे और आपके घर की बीमारी ठीक हो जाएगी। तो क्या अब दर्शक वास्तुविद के पास जाएं अपनी समस्याओं को लेकर, डॉक्टर हकीमों को छोड़कर? ये आप लोगों पे सीधा-सीधा आरोप लगाया जा रहा है जो vastu को प्रमोट करते हैं, जो कहते हैं vastu से हर प्रकार की चीजें, हर प्रकार की बीमारियां दूर हो जाती हैं।
vastu जगत के लिए यदि ये आरोप लगता है कि रोग, कोई व्यक्ति घर में रोगी होता है और वह सर्वप्रथम डॉक्टर के यहाँ ना जाकर के एक किसी वास्तुविद के यहाँ जाए तो कितना जायज होगा। मैं यूँ कहूँ तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी कि मैंने ऐसे कितने घर देखे हैं और कितने ऐसे पेशेंट देखे हैं जिनके घर में सारे लोग बीमार रहे और वह इलाज कराते रहे, लेकिन उनका इलाज के उपरांत भी उनकी बीमारी दूर नहीं हुई। और आफ्टर ऑल उन्हें किसी vastu एक्सपर्ट के पास जाकर के जब उसने देखा कि कहीं आपके घर में जो आपकी नाली गंदे पानी की बह रही है वह कहीं ओपन है, ईशान कोण पर है या vastu के विपरीत है, और जैसे ही उसका ट्रीटमेंट किया गया और उनके यहाँ के रोगियों का रोग दूर होना प्रारंभ हो गया। जैसे ही देखा कि एक घर में बच्चे बहुधा बीमार पड़े रहते थे, तो उस घर में जो आपका रसोई घर था उसके ठीक सामने लैट्रिन थी और सारे वायरस उड़ करके उस खाद्य पदार्थ पर बैठ जाते थे, तो उस घर में सारे बच्चे बीमार बने रहते थे। जब कहीं देखा कि एक घर के सारे, चाहे बच्चे हों या बूढ़े, सबको कोई ना कोई हड्डी की सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस की प्रॉब्लम बनी रहती थी, क्योंकि वह घर पूरी तरह वृक्षों से ढका हुआ था। तो मैं मैं पूछना चाहता हूं आपसे कि दुनिया का कौन सा डॉक्टर है जो अपने प्रिस्क्रिप्शन में लिखता हो कि आपको अपने घर के लिए घने वृक्ष से ढका नहीं होना चाहिए। आपके घर में यदि बैक्टीरिया सरफेस पर आएंगे, यानी कि आपकी कोई नालियां खुली होंगी या नालियां गलत जगह पर होंगी, ऐसी जगह पर होंगी जहां पर आपकी positive energy आ रही होगी, तो वह पॉजिटिव को निगेटिव कर देगी। तो आप निर्णय कर लीजिए कि आपको सर्वप्रथम कहां जाना चाहिए, मूल जड़ पे जाना चाहिए या ऊपर जाना चाहिए। आपका रोगी इलाज एक बार कर देगा, दवा दे देगा, लेकिन पूरी तरह से तो आपको यदि वायरसों को नहीं आने देना है तो आपको अकॉर्डिंग vastu, vastu यह कहती है कि आप अपने घर में होने वाली भूमिगत या फिर कॉस्मिक किसी भी तरह की निगेटिविटी को आप नहीं आने दीजिए। आप लगभग शायद आप सहमत हो चुकी होंगी मैडम, यदि नहीं है तो आप पुनः आप प्रश्न कर सकती हैं।
जी डॉक्टर साहब, मैं आपकी बात से सहमत हूँ और मेरे जो ऑडियंस इस कार्यक्रम को देख रहे हैं वो भी सहमत होंगे, लेकिन एक प्रश्न फिर भी उठता है यहाँ पर कि आपने कहा कि डॉक्टर के पास जाएंगे एक दो दिन में ठीक हो जाएंगे, लेकिन जो हमारे वास्तुविद हैं उनके अनुसार जो घर के डायरेक्शन में वो ऐसे चेंजेस लेके आएंगे, जो पॉजिटिविटी लेके आएंगे, उससे वो जो बीमारी है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी। लेकिन कहने को तो वो सब ये भी कहते हैं कि आप अगर आपके घर का vastu सही होगी तो आपके घर में नौकरी बहुत अच्छी आपके पति को मिलेगी, आपके बच्चे बहुत सक्सेसफुल लाइफ जिएंगे, आपके बच्चे क्लास में अव्वल नंबर पे आएंगे, आपके घर में कभी कलेश नहीं होगा। तो एक बात बताइए, जब सारी चीज़ें vastu विधि कर जाएंगे तो बाकी जो दुनिया जहान के लोग डिग्री लेके बैठे हुए हैं वो क्या करेंगे?
जनता जगत का बहुत बढ़िया आरोप है कि यदि vastu विधि सब कुछ कर देगा तो बाकी किसी को कुछ बचेगा ही नहीं। ना इंजीनियर की जरूरत है, ना डॉक्टर की जरूरत है, ना वैद्य हकीम की जरूरत है, किसी की जरूरत नहीं। लेकिन ऐसा कदापि नहीं है। vastu सिर्फ वह ठीक कर सकती है जिस तरह से जब आप अपने घर में सुबह उठकर के झाड़ू लगा लेंगे तो घर साफ सुथरा हो जाएगा, आपको पॉजिटिव फील होगा। लेकिन यदि मैं यूं कहूं कि आपकी किस्मत को बदल डालेगा, आपको नौकरी दिला देगा, जी हां, नौकरी कब दिला सकता है? जब कि आपका अपना भाग्य में होगा। लेकिन यदि प्रकृति के विपरीत चलोगे, आप अपने घर में ऐसे स्थान पर बैठ रहे होंगे जो डिप्रेशन का जोन होगा, जो विसर्जन का जोन होगा, जो गंदे स्थान का जोन होगा, वहां पर बैठ के यदि अध्ययन कर रहे होंगे तो आपको अध्ययन में सफलता और आपको नौकरी कदापि नहीं मिल पाएगी।
तब यदि ऐसा कहा जाए कि सही यदि आपके भाग्य में है और आप सही स्थान पर बैठते हैं तो आपका ध्यान लगेगा, मन लगेगा, आपको positive energy प्राप्त होगी और निश्चित रूप से जब positive energy होगी, आप पॉजिटिव होगे तो निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी, आपका मन लगेगा पढ़ाई में। जब मन ही नहीं लगेगा तब आप सक्सेस कैसे हो सकते?
जी बिल्कुल। तो यहाँ पर जनता से मैं ज़रूर ये बात कहना चाहूँगी कि vastu आपके जीवन में बहुत महत्व स्थान रखते हैं। कहीं ना कहीं हम चीज़ों का आप हमें जो कष्ट होता है उसका हम निवारण तो ढूंढ लेते हैं, लेकिन पूर्णतः जानकारी ना मिलने के कारण हम उसे जड़ से ख़त्म नहीं कर सकते हैं। यदि आपके भी मन में प्रश्न उठ रहे हैं और आप अपने उन प्रश्नों का उत्तर हमारे इस कार्यक्रम के माध्यम से जानना चाहते हैं, डॉक्टर साहब से प्राप्त करना चाहते हैं, तो नंबर्स आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश किए जा रहे हैं, आप संपर्क कर सकते हैं। डॉक्टर साहब, मैं तो सहमत हूं आपके इन बातों से जो आपने यहाँ पर जानकारी दी। निश्चित तौर पर कुछ ना कुछ चीज़ें होती हैं जो प्राकृतिक हमारे लिए बनाती है और उसके अनुसार चलना ही हमारे जीवन में खुशियाँ का कारण बनता है। एक और दर्शक है जिन्होंने प्रश्न ये भेजा है कि उन्होंने एक ऐसे vastu एक्सपर्ट से मुलाकात की थी जब वो घर का निर्माण करने जा रहे थे, तो उन्होंने उन्हें इस चीज़ों में उलझा दिया कि आप vastu अपने जन्म के अनुसार करवाइए, आपकी राशि जो है उस अनुसार अपनी जो vastu का निर्माण है उस अकॉर्डिंग कराइए। तो उन्हें तो ये बात समझ में नहीं आ रही, उन्होंने बोला मुझे समझ में नहीं आ रहा, मैं आपसे बाद में बात करना, करना चाहूँगा। तो इस कार्यक्रम के माध्यम से वो पूछना चाहते हैं, उनका ये प्रश्न है कि क्या हम जन्म के माध्यम से अगर हमें vastu के बारे में जानकारी ना मिले तो कोई भी हमें आके बेवकूफ़ बना जाएगा कि उन्होंने तो उनके उनके अनुसार तो vastu एक व्यापार हो चुका है, क्योंकि लोगों, लोग इतने ज़्यादा भ्रमित हो चुके हैं इसे लेकर कि वो विश्वास नहीं कर पा रहे हैं। तो वो जानना चाहते हैं कि हमें क्या करना चाहिए।
आपका मैम प्रश्न है कि क्या किसी की जन्म राशि किसी के मूलांक से क्या vastu का निर्धारण किया जा सकता? जी हाँ, यदि वो कोई भी एक्स वाई जेड वास्तुविद आया हो जिसे आप कह रहे हैं कि वो व्यक्ति गुमराह हो गया, निश्चित रूप से वो वास्तुविद सही है। जिससे आप गुमराह हो रहे हैं वो गलत नहीं है, क्योंकि एक vastu सभी को लाभप्रद नहीं हो सकती। इसलिए कहते भी हैं कई लोग कि आज तक एक व्यक्ति यहां पर रहा, वो कंगाल रहा, जब दूसरे ने खरीदा वो माला माल हो गया। इसका सीधा मतलब यह है कि अलग-अलग राशि और अलग-अलग मूलांक के लिए अलग-अलग दिशाओं का निर्धारण किया जाता है। जैसे कि एक नंबर का अंक होता है सूर्य का, उच्च का एक नंबर का सूर्य का होता है तो एक मूलांक के लिए हमेशा पूर्व की दिशा निर्धारित की गई है, क्योंकि एक उच्च का होता है, एक अंक उच्च का सूर्य का, और सूर्य की दिशा पूर्व दिशा होती है। दो का अंक उच्च का होता है, दो मूलांक जिनका जन्म दो तारीख को हुआ हो वो चंद्र का उच्च का अंक है, तो चंद्र का वास वायव्य कोण पर होता है, तो उसकी दिशा उत्तर पश्चिम यानी वायव्य मुखी घर में वह निवास कर सकता है। इसी तरह से अलग-अलग राशियों के हिसाब से अलग-अलग व्यक्ति के लिए अलग-अलग दिशाओं का निर्धारण किया जाता है, लेकिन व्यक्ति यह नहीं समझ पाते हैं कि कौन वास्तुविद सही है और कौन गुमराह कर रहा है। जो वास्तुविद ज़्यादा गहराई में जाता है वही पब्लिक कह देती है ये तो मुझे गुमराह कर रहा है। इसलिए वह सोचता है कि बहुत बढ़िया है यदि चार दिशा और चार विदिशा की vastu बता करके और सिर्फ यदि ऐसे ही वास्तुविद बनना है तो दोस्तों मैं सिर्फ इस एपिसोड के माध्यम से आपको मात्र 18 मिनट में ही आपको vastu सिखा देता हूं और आप बहुत अच्छे वास्तुविद बन जाएंगे कि आप आग्नेय कोण पर ही रसोई बना दीजिए और नैऋत्य पर आपका शयन कर लीजिए और वायव्य में जाकर के आप अतिथि कक्ष बना दीजिए और ईशान में अपना पूजा कक्ष और ब्रह्म स्थल पर आप ड्राइंग रूम हो गई आपकी vastu. और विसर्जन का जोन जो होता है यानी कि पश्चिमी वायव्य में आप अपना डब्ल्यू सी या लैट्रिन बना दीजिए। क्या इतने से vastu होगी? जी नहीं, ये vastu नहीं है। vastu वह है जिसमें आपकी मैथमेटिकल vastu लगे, जिसमें आपके एक एक द्वार का यह निकाला जाए कि यह आय कितनी होना चाहिए, किस लोकेशन पे होना चाहिए, भूमि कैसी होना चाहिए, इत्यादि अनेक बातों का कलर कॉम्बिनेशन, इंटीरियर vastu, किस वस्तु के साथ किसको रखा जाए। यदि आप इस तरह से पूरा संयोजन नहीं करेंगे तब तक आपका vastu का कोरम फोरम पूरा नहीं हो सकता।
डॉक्टर साहब बुरा मत मानिएगा यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर मैं जनता के बिहाफ से आपसे प्रश्न पूछ रही हूँ, क्योंकि ये vastu अदालत है और मेरा ये कर्तव्य है कि मैं यहाँ पर जनता के लिए प्रश्न पूछूं और आप उसका उत्तर दें, क्योंकि आप विश्वविख्यात वास्तुविद हैं और ये माना जाता है जहाँ पर आपके कदम पड़ते हैं और आप कदम रखते ही आप ये जानकारी प्राप्त हो जाती है आपको कि इस घर में क्या चीज़ अनुचित है, क्या चीज़ गलत दिशा में बनी हुई है। तो यहाँ पर मैं आपसे ज़रूर जानना चाहूँगी कि जिस प्रकार आपने यहाँ पर हमारे दर्शकों को ये बात बताई कि जो बहुत डेप्थ में नॉलेज देते हैं vastu की, वो वास्तव में आपको सही जानकारी दे रहे हैं। लेकिन ये बात तो हर कोई आके करता है यहाँ पर कि हमें vastu के बारे में ये जानकारी लेनी चाहिए, गहराई में जानकारी लेनी चाहिए, लेकिन क्या एक आम इंसान कैसे समझ सकता है कि वो सामने वाला इंसान हमें vastu के बारे में सही जानकारी दे रहा है या गलत जानकारी दे रहा है?
क्या आपने कभी जो आपको वास्तुविद के लिए कॉल कर रहे हैं, जिस वास्तुविद की कंसल्टेंसी ले रहे हैं, उसका कम से कम एजुकेशन तो जानिए।
क्योंकि मैंने ऐसे कितने वास्तुविदों को देखा, उनका एजुकेशन आपको सुन के आश्चर्य होगा। ग्यारह क्लास पढ़े हुए, आठ क्लास पढ़े हुए, किसी को कुछ आता ही नहीं। जब उन्हें बेसिक नॉलेज नहीं है, जब उन्हें साइंस पढ़ा ही नहीं है, जब उन्हें फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ी ही नहीं है, तब उन्हें vastu में भूमि की जैसी vastu होती है तो chemical, physical, biological, botanical analysis किए जाते सॉइल के कि सॉइल कैसी है। जब वो क्या बॉटनिकल, क्या बायोलॉजिकल, क्या मैकेनिकल, क्या टेस्टिंग करेंगे फिजिकल केमिकल प्रॉपर्टी को।
लेकिन माफ कीजिएगा, लेकिन जितने बड़े वास्तुविद फीस उतनी बड़ी, तो कहाँ से एक आम इंसान अपनी
देखिए, आम इंसान निश्चित रूप से आज पिस रहा है, लेकिन मैं आज इस कार्यक्रम के माध्यम से उन आम इंसानों के लिए यह प्रोग्राम होगा, वह टिप्स देना चाहता हूं। कोई जरूरत नहीं है आप यहां वहां के दंद फंद में पड़े, आप तो सिर्फ और सिर्फ केवल लैंड की एनर्जी को बढ़ाने का प्रयास करें, सब कुछ यूं ही बढ़ जाएगा। जब जमीन में सही समय पर और सही फर्टाइल जमीन बन जाएगी और आप बीज सही समय पर डल जाएगा तो किसान चिंता नहीं करता है, प्रकृति उसके साथ हो ही जाती है, आपको फसल।
जी बिल्कुल, मैं आ, मैं आपकी बात यहाँ पर समझ रही हूँ, लेकिन यहाँ पर एक और दर्शक है जिन्होंने एक प्रश्न भेजा है, बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न है ये, मुझे लग रहा है, क्योंकि हर एक इंसान जिसकी आमदनी थोड़ी सी है और वो एक एक पाई इकट्ठा करके एक जगह खरीदता है और सोचता है कि मैं इस जगह को खरीद लूँगा, मेरी जितनी पूंजी है उसे ख़त्म करके, क्योंकि यहाँ पर मैं एक बिजनेस के लिए, एक व्यापार के लिए यहाँ पर एक इंडस्ट्री बनाऊँगा। लेकिन जब वो किसी वास्तुविद के पास जाता है और बोलता है कि मुझे इस प्रकार की यहाँ पर फैक्ट्री लगानी है, और वो बहुत ही सरलता के साथ बोल देता है कि ये, आ, इस फैक्ट्री, ये भूमि इस फैक्ट्री के लिए उचित नहीं है, तो उस व्यक्ति पर क्या बीतेगी। और वही वो पूछ रहे हैं यहाँ पर कि मैं क्या करूँ, मुझे तो सीधे-सीधे बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, मैं क्या करूँ, मैं इस ज़मीन को किसको बेचूँ, अब कोई उतने रेट में खरीद भी नहीं रहा है। तो वो जानना चाहते हैं यहाँ पर कि इस स्थिति में उन्हें क्या करना चाहिए।
मैं यहां सीधे-सीधे जवाब यह देना चाहता हूं, वास्तुविद और जो भी मालिक ऑनर है वह दोनों गलत हैं या दोनों सही है। दोनों गलत इसलिए कि यदि वास्तुविद का यह फर्ज नहीं बता होता है कि सिर्फ अकेले किसी को देख करके, किसी भूमि को देख करके उसको सिर्फ यस या नो कर दो, क्योंकि आज इतनी जमीनें नहीं कि लोग अपनी जमीनों को चेंज कर सकें, उसे उस भूमि पर ही एनर्जी, यदि आप सिर्फ और सिर्फ केवल भूमि की ऊर्जा को देख करके और उस भूमि को यह कहते हैं कि यह व्यापार योग्य नहीं है, यह निवास योग्य नहीं है, तो यह आप इसको निवास योग्य बना कैसे सकते हैं? आप इसे व्यापार योग्य कैसे बना सकते हैं?
क्या ये पॉसिबल है? क्या ये पॉसिबल है?
जी हाँ, ये पॉसिबल है।
मैंने कम से कम 725 केस इस भारत में ऐसे किए हैं जो निकृष्टतम भूमियाँ रहीं और उन भूमियों को मैंने व्यापार योग्य बनाया, जिन भूमियों पे 50 वर्ष से भी एक भी फैक्ट्री, एक भी कार्यक्रम नहीं हो पा रहा था, उस भूमि को जागृत किया। कैसे किया? उसमें बहुत सारी मेथड होती हैं। जैसे सर्वप्रथम उस भूमि को मंत्रोलॉजी मेथड की जाती है, फिर उसके बाद उस भूमि में एंथ्रोलॉजी मेथड की जाती है, फिर उस भूमि में मर्कोलॉजी मेथड की जाती है, फिर उसके बाद उसमें पिरामिडोलॉजी की जाती है, फिर उसके बाद उसमें मिनरोलॉजी की जाती है। और यह सारी की सारी मेथड करने के उपरांत उस भूमि के गर्भ विन्यास की क्रिया करने के बाद वह भूमि पूरी तरह जागृत हो जाती है, वह भूमि आपके व्यापार योग्य हो जाती है, वह भूमि आपके निवास योग्य हो जाती है, वह भूमि अयोग्य से योग्य हो जाती है।
जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, यहाँ पर आपने बहुत ही आ, हमारे जो दर्शक ने प्रश्न भेजा था उसका बहुत ही आसानी के साथ, बहुत सरलता के साथ इतना अच्छा यहाँ पर आपने उन्हें उत्तर दिया और सचमुच इसके अंदर बहुत सारे प्रश्न उत्पन्न हो गए हैं मेरे मस्तिष्क में, क्योंकि मैं यहाँ पर दर्शकों के बिहाफ से बैठी हूँ और वो अपने प्रश्नों के उत्तर चाहते हैं, क्योंकि आज की डेट में इंसान इतना ज़्यादा भ्रमित हो गया है कि वो ये नहीं सोच पा रहा है कि vastu हमें किस प्रकार से खुशियाँ देती है, क्योंकि वो तो भ्रांतियों में इस कदर फंस चुका है कि अपने आप को भूलता जा रहा है। इस विषय को मैं यहाँ पर ख़त्म नहीं करूँगी क्योंकि इसमें बहुत सारी बातें और हम डॉक्टर साहब से जानेंगे, लेकिन आज के लिए हमें समय इजाज़त नहीं दे रहा है। हम इस टॉपिक को कल के एपिसोड में कंटिन्यू करेंगे। फिलहाल के लिए आप सभी से इजाज़त लूँ, उससे पहले डॉक्टर साहब का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगी यहाँ पर आके आपके प्रश्नों के उत्तर देने के लिए और साथ ही साथ मेरे माइंड में भी जो भी प्रश्न उत्पन्न हो रहे थे उसके उत्तर देने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, नमस्कार।